दोस्तो बोर्ड examinations आ चुके हैं आप लोगों के करीब और क्या हमें पढ़ना चाहिए इसके लिए क्योंकि दोस्तो बहुत सारे यूट्यूबर्स कह रहें बहुत सारे लोग कह रहें भाई 10 वी 12 आपकी जिन्दगी नहीं बना सकता कोई बोर्ड का exam का paper आपकी जिन्दगी न जिन्दगी में यह मांक्स जो हैं दोस्तों आपकी जिन्दगी लिखेंगे यही 10-12 का मांक्स बहुत जरूरी है यह जो 10-12 का examinations है यह आपकी जिन्दगी के next बहुत सारे किताबे बहुत सारी doors आपके लिए खोलेंगे और यह जरूरी है आपको लग रहा हूँ है क्या मजा कर रहा है वी विवेक दोस्तों मैं आपको experience के साथ कहता हूँ मैं engineering complete के अभी मैं MBA की तियारी करके एक अच्छी college के try कर रहा हूँ है मैंने बहुत सारी जगाहों पर देखा है दोस्तों लोगों को अटकते हुए क्योंकि दोस्तों मैं यूट्यूब के काराण बहुत सारे ब अटी थे तो वह filter लगाती है क्यों filter लगाती है चूब को पता है कि colleges में number लाना आसान है comparatively तभी न आपको पन्ने में आता होगा कि engineering में एक रात को पढ़के हो जाता है तो दोस्तों एक रात को पढ़के जब हो जाता है तो सुचिए जो ज़़ासा कम भी पढ़ता है उसकी भी हो जाती है, तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ दोस्तों, end में college में कम value मिलता है, तो जब बड़ी company जाती है, जैसे gold band success है बड़ी, तो वो filter लगाती है, filter लगाती है 10-12 के marks पे, जैसे कि उनको कम बच्चों को interview करना पड़े, क्योंकि already उनको पता है कि भई हमें 2-4 बच्चों को ही लेके जाना है, तो दोस्तों ये भी आपके लिए important है, IIT आपका सपना नहीं, छोड़ा private college है, तो वहाँ तो और भी ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि छोड़ा private college तो हमेशा यही चाता है कि बच्चे को कैसे opt-out करूँ चौथे year में, और इसको placement drive से निकाल दूँ, मैंने देखा है मेरे college में ही, बहुत सारे बच्चे जो 60% से नीचे था दोस्तों, उसको मौका ही नहीं मिला किसी college, किसी company में बैठने का, इसके साथ साथ दोस्तों, आप MBA के अगर तयारी करें, future में कोई विदेश दाने का सोचें या किसी बड़े जगां उपर दोस्तों, उहां पर भी percentage score रहता है, मैंने देखा है दोस्तों कुछ IIT में, IIT मदरास और IIT खड़कपुर यह सब में, दोस्तों जो बच्चे 98 percentile लेकिया थे, बट उनका 10-12 में 60-60 percent था, 98 percentile, चाहां उस college के लिए इतना नहीं लगता है, फिर भी दोस्तों उसको select नहीं किया गया, और उसके उपर वो OBC candidate है, तो जो marks है, CS score, composite score जो मिलता है, वो दोस्तों काफी गिर गया, इसके साथ बहुत सारी company, जब आप IITs, IITs में चल नहींगे, 75 के नीचे आपको बैठने नहीं देंगे, छोड़े-छोड़े companies में आपको offer मिलेगा, तो आपको बैठने का वो doors open नहीं होंगे आपके लिए, minimum आपको interview तक भी नहीं बुलाएंगे, तो दोस्तों आपके लिए वो कैसे मौका मिलेगा कि जो उनका तो हमेशा अच्छा रहेगा, बट अगर आप किसी तरह bad fall से अगर 900 students में आगे, जहां पर जो मौका नहीं मिल रहा है, तो हो सकता है दोस्तों कि आपकी future अटक जाए, which is a big problem, ऐसा आपको देखाऊगा UPSC में, government exam की बात अलग है तो फिर भी कुछ-कुछ ऐसे exam से जह क्या और करना शुरू करते हैं, क्यों ना अभी से वो महनत करें, जो भाद में हम सोच रहे हैं कि हम करेंगे, तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूंगा, अगर आप 10-12 के exam में हैं, तो अपने दोस्तों को भी शया कीजिए, जो अभी है, या फिर जो ऑल्रेडी इसको देख र आना या अंदर से कि जो है, मैं भी काबिल हूँ, मैं भी कर सकता हूँ, तो वो 10-12 के board score से आपको बहुत मिलता है, तो कि जब भी आप 11 पढ़ने जाएगा, 12 पढ़ने जाएगा, मैं इतना परसेंट लिख आया हूँ, आदमी आपको अच्छा जच करेगा, similarly आने वाले टा और 93 लाया फाइनल्स में, मेरा एक दोस्त था, 62% ले गया था, और फाइनल्स में सीधा 100%, भाई, कमाल का लड़का अभी IIT कानपूर में है, especially शायद मैं अभी किसी IIT में चल जाओ, पर आपको ये सारी चीजे मोटिवेट की होगी, आप भी पढ़िए, और अपने board examinations को को करीजिये और ब्यास्ट